तो पटना में शिक्षक अभ्यर्थियों ने सातवें चरण के बहाली के नोटिफिकेशन की मांग करते हुए जोरदार प्रदर्शन किया है। आपको बता दें कि डाक बंगला चौराहे पर अभ्यर्थियों ने हंगामा करते हुए सीएम Nitish Kumar और डिप्टी सीएम tejashwi yadav से नौकरी की गुहार लगाई, जिसमें हजारों की संख्या में अभ्यर्थी सड़क पर उतरे।
को जाम रखा था और ये डिमांड हो रही थी।
इस दौरान अभ्यर्थियों ने डाक बंगला चौराहे को जाम कर दिया। वहीं मौके पर पुलिस ने अभ्यर्थियों पर हल्का बल प्रयोग करते हुए उन्हें खदेड़ दिया। वहीं इस दौरान प्रदर्शन कर रहे शिक्षक अभ्यर्थियों ने कहा कि हम सभी चार साल से प्राइमरी नोटिफिकेशन का इंतजार कर रहे हैं। हम लोगों ने ट्रेनिंग ले ली है, CTET पास करके हम आज भी बैठे हुए हैं, लेकिन नोटिफिकेशन जारी नहीं किया जा रहा है। अगले चुनाव में हमें भुलाने की कोशिश की जा रही है, जो हम नहीं होने देंगे। उन्होंने आगे ये भी कहा कि बिहार में लाखों सीट खाली है और सरकार बस जुमलेबाजी कर रही है। हमें अब आश्वासन नहीं, नियुक्ति चाहिए।